हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन पर्सेंट पर तो दोस्तो आज हम फिराज रहो गए हैं एक नई वीडियो के साथ में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन सभी टॉपिक्स पर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तो दोस्तो बने रही है वीडियो के साथ में मैंने इससे पहले वी एक वीडियो अप्लोड कराई हैं जिसमें आपका हाउस कीपिंग से रिलेक्शिड सभी टूल्स के नाम आपको बताए हैं जो आपके ट्रिय सब्सक्राइब करेंगे तो दोस्तो वीडियो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबालें जिससे की आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सकें तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में तो आज की वीडियो में क्या है आज की वीडियो में जो हमारे हाउस कीपिंग सफाई करमचारी जो होते हैं उनके जितने भी टूल्स होते हैं उनकी डिटेल्स के बारे में हम बात करेंगे कैसे उनको यूज करना है कब आ कौणसा cotton floor cleaning mop क्या है ये cotton floor cleaning mop यह होता है दोस्तों क्या है कि आप देख सकते हो इसे cotton floor मतलग कि सफाई पौछा या फिर हाथ का पौछा इसे बोलते हैं और इस पौचäre का इस्तमाल किसी भी फरस पर पौचह लगाने के लिए कर सकते हैं क्या है दोस्तों आपके सामने एक फोटो दिया गया है इसके बारी में पूरी डिटेल भी आपको दी गई है तो आसानी से आप इस वीडियो को एक बाल लाट्स तक जरूर देखें सभी टूल से रिलेटिड जो भी आपको कंशूजन है सफाई करमचारी जो सफाई करमचारी वाले जो भी स्टुडेंट हैं जितने भी टूल से सभी टूल से रिलेटिड सभी कंशूजन इस वीडियो में दूर होंगी तो पहला क्या है पहला हमने बता दिया है कॉटन फिलोर क्लीनिंग मॉप मतलब की क्लीनिंग मॉप क्या है यह सफाई का पोचा हो दोस्तो हमारा वेटिंग मॉप मतलब की गीला पोचा सॉरी वेट मॉप वेट मॉप क्या है यह होता है गीला पोचा गीला पोचा दोस्तो आप देख सकते हो वेट मॉप गीला पोचा इसे क्या बोलते है इसे वेट मॉप मतलब की गीला पोचा बोलते हैं वेट मॉप चार प्रकार के होते हैं लेकिन most of दो प्रकार के वेट मॉप का इस्तमाल ही ज्यादातर किया जाता है क्या दिया गया दोस्तो इसमें साप साप दिया गया है जो हमारे वेट मॉप होते दोस्तो ये चार प्रकार के होते हैं कौन कौन से हैं आप देख सकते हो Red, Yellow, Blue and Green But most of क्या है दो पिरकार डो पिरकार के दो पिरकार के वेट मौपर पतल के गीले पोच冷 सबसे जादा दो पिरकार के पोच冷 का ही इस्तमाल किया जाता है बट यह होते कितने हैं यह होते चार पिरकार के हैं ब्त most of दो पिरकार के ही पोचे का इस्तमाल हम करते हैं, कौन-कौन से पोचे का इस्तमाल जाद अतर किया जाता है वो हम आगे बताएंगे, देखते हैं next हमारा सबसे पहला है blue wet mop, मतलब कौन सा blue मतलब की निला निला पोचा, याद रखना है निला पोचा, निला पोचा क्या है? भिलू वेट मौप. नीले पोचे, सूरी, नीले गिले पोचे का इस्तंमाल किसी भी फिलोर की सफाई करने या फिर पोचा मोपिंग लगाने के लिए कर सकते हैं. मतलब क्या बोला गया? इसमें साबसाब बताया गया है जो हमारा नीले कलर का मोप होता है नीला वेट मोप होता है उसका इस्तमाल हम किसी भी फिलोर की सफाई करने के लिए इस्तमाल में लाते हैं याद रखना किसमें बिलू वेट का मोप का इस्तमाल फिलोर किसका फिलोर की सफाई के लिए इसका इस्तमाल किया जात सब सब दिया गया है लाल गीले पोचे का इस्तमाल टोईलेट और बाथरूम की सफाई करने में पोचा या फिर पोचा लगाने में इसका इस्तमाल किया जाता है किसका जो हमारा लाल कलर का होता है लाल कलर का वेट मोप होता है उसका इस्तमाल मोस्ट अप कहां पर टोईलेट या फिर bathroom में सफाई करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है। याद रखना है, blue wet mop का इस्तमाल floor cleaning के लिए और red wet mop जो उसका इस्तमाल toilet या फिर bathroom की सफाई के लिए किया जाता है। Most important है, द्यान में रखके चलना है। यहां से आपके tray test में question आपसे पूछे जा सकते हैं। देखते हैं, next tool आजाए दोस्तो हमारा dry mop मतलव की सूखा पोचा। Dry mop क्या है, देख लेते हैं, dry mop को dust mop या फिर floor dust mop के नाम से भी जाना जाता है। जो हमारा dry mop हो, dry mop है, इसको dry mop या फिर floor dust mop के नाम से भी इसको जाना जाता है। जो इस्तमाल किया जाता है, वो floor मतलव जो first होता है हमारा, floor से धूल, मिट्टी, कूड़ा, कच्रा, आदी की सापसपाई करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है। क्यों कि या जाता है क्योंकि दोस्तों जो हमारी देखो एक होती है फूल जाडू, फूल जाडू का इस्तमाल कहां किया जाएगा, जैसे रूम बगेरा होगे, छोटे इस्थानों पर हम फूल जाडू का इस्तमाल कर सकते हैं, जब हमारा बात आती है फिलोर बगेरा की, फिलो है दोस्तो हमारा bucket floor cleaning mop most important है दोस्तो सफाई करमचारी वाले student के लिए क्या है ये bucket floor cleaning mop याद रखना इसका नाम है bucket floor cleaning mop इसके बारे में जान लेते हैं तो देख सकते हो इसे घर पर और office में सफाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसमें एक bucket mop को भीगोने के लिए और दूसरी उसे drain करने के लिए होती है दोस्तो आपको साफजाब बताया गया है एक तो होता है जो हमारा ये bucket दिया गया इसमें तो हमारा होता है cleaning water जो हमारा chemical वाला पोच्छा लगाने का पानी होता है ये कुछ हलके पानी, इसमें से जब ज़्यादा वाटर पानी आ जाता है, तो ये उसको सोक लेता है, कम वाटर कर देता है, ये इसमें बता गया है, साफ साफ पढ़ लेना है, मतलब कि इसे घर और आफिस में सफाई के लिए इसमें एक बकेट मॉप को भिगोने के लिए, तो आपको ज़्यादा भी महनत करनी नहीं पड़ती है, साफ साफ बोला गया दोस्तो, किसका जो हमारा बकेट क्लीनिंग मॉप है, इसका इस्तमाल हम गंदगी को साफ करने के लिए, दाग धब्बो को छुड़ाने के लिए, एबम मॉपिंग करने के लिए कर सकते हैं, और इसक पहले क्या करना है? सबसे पहले आपको इसमें ये बकेट दिख रहा, इसमें क्लीनिंग वाटर भरना है, जो हमारा कैमिकल वाला पोछा लगाने वाला पानी होगा, इसमें भरा होगा, उसके बाद में दूसरे नंबर पर आता है मॉप, इसको दूसरे नंबर पर लेंगे, दूसरा नमबर यह तीस नमबर, फिर इसको करना है ड्रैन, ड्रैन करने के बाद में, आप किसी भी फर्च पर फिर इसको पोच्छा लगाने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं, मोस्ट इंपोटेंट है सफाई करमचाली वाले स्टूडेंट के लिए, देखते हैं नेक्स टॉपिक, नेक्स आता दोस्तो हमारा फिलोर वाइपर, क्या? फिलोर वाइपर के बारे में तो अदिकतर सभी को पता होना चाहिए, तो देख लेते हैं इसके बारे में पढ़ लेते दोस्तों आपको फोटो में दिख रहा होगा इसका नाम क्या है इसे बोलते हैं फिलोर वाइपर और इसका इस्तमाल कहां किया जाता है इसका इस्तमाल पानी को हटाने के लिए या फिर पानी को साफ करने के लिए फिलोर से पानी हटाने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है देखते हैं, next tool, next tool है दोस्तो हमारा cleaning spray bottle, most important है यह, याद में रखना है, क्या cleaning spray bottle, देख लेते हैं, इसे रसाइन मतलब की cleaning, रसाइन मतलब की chemical, इसे chemical spray bottle बोलते हैं, और यह bottle अलग-अलग size में उपलब्द होती हैं, जैसे कि 350 ml से 550 ml तक यह इसके size में उपलब्द होती है, और इस bottle का इस्तेमाल सभी सफाई करमचारी, सफाई रसाइन मतलब की housekeeping जो chemicals होते हैं, उनको डाल कर, इस्प्रे करके सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, किसके लिए जो भी सफाई करमचारी होते हैं, इस bottle में housekeeping, मतलब ही chemicals जो होते हैं, chemical को डाल के bottle में spray करने के बाद, उस पे सफाई करने में इसकी help लेते हैं, तो most important है याद रखना housekeeping spray bottle, देखते हैं next tool, next tool है दोस्तों हमारा dust pen, यह भी most important है, dust pen क्या है, तो अब मैं बता देता ह इसे dust pen बोलते हैं, और dust pen का उप्योग कूडा कचरा उठाने के लिए किया जाता है, लेकिन इस dust pen से कूडा उठाने के लिए सफाई करमचारी को नीचे जुकना पड़ता है, क्या है यह, यह आपको दिखाई दे रहा होगा फोटो में, इसका नाम है दोस्तों, dust pen, यह dust pen है अगर जब हम सापसफाई करते हैं, जो भी हमारे धूल मिट्टी, जो भी कूडा कचरा होता है, इखटा हो जाता है, तो उसके बाद में हम इस dust pen को हाथ में लेकर, ब्रस के माध्यम से उस कूडे कचरे को इसमें भर देते हैं, कूडे कचरे को इसमें एकत्रित कर देंगे, इसमें क्या होगा, इसमें हमें जुकना होगा कूडे कचरे को उठाने के लिए, क्योंकि ये छोटा है, इसलिए बैठ कर या फिर जुक करके वो कूडा कचरा हमें उठाना होगा, याद रखना है dust pen, most important है, देखते हैं next, next tool आता दोस्तो, lobby dust pen, जो दोस्तो मैं अभी बताया था, dust pen, dust pen भी हमारे दो पिरकार के होते हैं, मैं बताना भूलिया, dust pen दो पिरकार के होते हैं, एक तो मैं ने बता दिया आपको पीछे dust pen हो गया, एक तो ये हो गया dust pen, और दूसरा हो गया हमारा ये, lobby dust pen, lobby dust pen क्या है, देखो dust pen में तो हमें या तो बैठ कर कूडा भढ़ना पड़ता है अब बात कर लेते हैं लोबी डश्ट पैन की लोबी डश्ट पैन है क्या इसे लोबी डश्ट पैन बोलते हैं और लोबी डश्ट पैन का उप्योग भी कूड़ा कच्रा उठाने के लिए ही किया जाता है लेकिन इस लोबी डश्ट पैन से कूड़ा उठाने के लि यह lobby dust paint हो गया, यह उसका brush हो गया, यह तो dust paint है, यह brush है, याद रखना है, इसे क्या होगा, जो सफाई करमचारी है, आराम से खड़े होकर ही, अपने कूडे कच्च्दे को भढ़ सकता है, क्योंकि इसमें एक stick लगी हुई है, brush में और dust paint में, इस तक लगी हुई है, पहले lobby dust paint जो है, इसमें खड़े हो करके सफाई करमचारी को कूड़ा कच्रा आसानी से बढ़ सकते हैं, इसमें जुकने की जरुवत नहीं है, बट जो only हमारा dust paint है, यह जो dust paint है, इसको बैठ या तो सफाई करमचारी को नीचे बैठना होगा, या फिर नीचे जुकना होगा, को साफ कनने के लिए किया जाता है, साफ साफ दिया गया है, आप image में देख सकते हो, क्या है ये, इसे table duster बोला जाता है, दोस्तों, और इसका इस्तमाल कहां किया जाता है, इसका इस्तमाल धूल मिट्टी के कड़ों को, मतलब कि एक प्रिकार से जारन, कपड़ों, जो हमार के कड़ों होते हैं, उनको साफ कनने के लिए किया जाता है, देखते हैं, next tool, next tool आ जाता है, दोस्तों, हमारा, micro fiber cloth duster, most important है, पढ़ लेते हैं, ये, चार रंगों में उपलब्द होते हैं, कौन-कौन से, पीला, नीला, हरा, और लाल, और इसका उपयोग, अलग-अलग काम के के लिए किया जाता है, क्या है दोस्तों, ध्यान में रखके चलना है, most important है, micro fiber cloth duster, जो दोस्तों, आपको image में दिखाई दे रहा होगा, ये आपके चार color में उपलब्द होते हैं, कौन-कौन से, एक तो हो गया हमारा, पीला, नीला, लाल और हरा, और इनका जो काम होता है, इन चारों का काम, अलग-अलग, अलग-अलग जगाह पर इनका काम किया जाता है, कौन-कौन से जगाह पर किस duster का इस्तमाल, कौन से micro fiber का duster किस के लिए किया जाएगा, ये हम आपको आगे बताएंगे, चलते ही next, next आजाता सबसे पहला हमारा आता है, blue micro fiber cloth duster, आपको image में दिख रहा है, इसका इस्तमाल कहा करेंगे, दिखा देता है, बता देते हैं, देखो, नीले micro fiber cloth duster का इस्तमाल, दीवारों की सफाई के लिए, और dusting करने के लिए, किया जाता है, याद रखना है, जो हमारे micro fiber cloth duster हैं, ये चार पिरकार के होते हैं, कितने, चार पिरकार के हो सब्सक्राइब कि येलो माइक्रो फाइवर क्लोफ रिश्टर का इस्तमाल किया जा सकता है जैसे मान लीजिए LED TV हो गया उसकी स्क्रीन होती है उसकी स्क्रीन को भी हम इससे येलो माइक्रो फाइवर क्लोफ रिश्टर से साफ कर सकते हैं मिरर हो गया कांच खिड़की इन सभी को किस से साफ किय जाएगा yellow color के microfiber cloth duster से इनको साफ किया जाएगा याद में रखना है yellow color microfiber cloth duster जो यह कि glass से बनी glass का शीशा इन सभी की वस्तुओं को साफ करने के लिए होता है देखते है next नेक्स्ट दोस्तों हमारा red microfiber cloth duster most important है यह भी किस को कौन सा red मतलब कि लाल micro fiber cloth duster का इस्तमार toilet seat को साफ करने के लिए किया जाता है ध्यान में रखना है most important है दोस्तों ये सफाई करमचारी वाले student से trade test में 101% पूछा जाता है याद में रखना है कौन सा? जो हमारा लाल कलर का micro fiber cloth duster होता है उसका इस्तमार toilet seat को साफ करने के लिए किया जाता है याद में रखना है नीला micro fiber cloth duster दीवारों को साफ करने के लिए है पीला micro fiber cloth duster कांच से बनी हुई वस्तु है जैसे कांच, सीशा, खिड़की इन सभीयों को साफ करने के लिए हो गया अब आता है लाल micro fiber लाल micro fiber duster जो हमारा इसका इस्तमार toilet seat को साफ करने के लिए किया जाता है देखते ही next next हमारा green micro fiber cloth duster मतलब कि हरे color का जो micro fiber cloth duster है इसका इस्तमार कहां करेंगे तो आप देख सकते हो हरे रंग के micro fiber cloth duster का इस्तमार furniture की polish करने के लिए किया जाता है किसमें furniture की polish करने के लिए हरे color के micro fiber cloth duster का इस्तमाल किया जाता है तो दोस्तो most important है ये चार पिरकार के होते हैं sorry चार पिरकार के micro fiber cloth duster है चारों पिरकार के बारे में मैंने आपको बता दिया है blue वाला दीवार की साफ सफाई के लिए होता है red वाला toilet sheet को साफ करने के लिए हो जाएगा और जो हमारा green cloth duster है micro fiber cloth duster है ये हमारा furniture की polish करने के लिए इसका उप्योग किया जाता है देखते हैं next दोस्तों जो अब ये student अभी हमारे youtube channel education person पर अभी नए आए हैं वो सब student इस channel को subscribe करके bell icon को जरूर दबा लें जिससे के आने वाली वीडियो का notification आप सभी को मिलता रहें तो देखते हैं next tool next tool क्या है दोस्तों next tool है हमारा soft straw मतलब की सीतल पौाल जाडू ये सीतल पौाल जाडू होती क्या है आपको image में दिख रहा होगा इस सीतल पौाल जाडू इसका इस्तमाल बहुत ही कम लोग करते हैं इसके बारे में अधिकतर जानकारी students को नहीं होगी तो मैं आज किस वीडियो में इसकी जानकारी भी आपको दे देता हूँ देखते हैं ये जाडू पौाल घास से बनाई जाती है किसे बना जाती है एक पौाल नाम की घास होती है उससे इस जाडू को बनाया जाता है और इस जाडू को सीतल पौाल जाडू के नाम से जाना जाता है क्या है इसे जो बना जाता है पौाल घास से इस जाडू को बनाया जाता है और इस जालू को हम सीतल पौल जालू या फिर सॉफ्ट इश्ट्रा ब्रूम के नाम से जानते हैं इस जालू का उपयोग फर्स एबम खुले इस्थानों की साफ सफाई करने के लिए हम कर सकते हैं इसका कोई भी एक perfect इस्थान नहीं है कि हम यहीं पर इसका इस्तमाल करेंगे इसका इस्तमाल हम first पर भी कर सकते हैं और छोटी मुटी खुली जगा है वहाँ पर भी इसका इस्तमाल हम कर सकते हैं देखते हैं next tool next tool क्या है दोस्तों next tool आजाएगा coconut brome मतलब कि नारियल ज़ाडू इस ज़ाडू को नारियल ज़ाडू को नाम से जाना जाता है और नारियल ज़ाडू का उपयोग कठोर सतह की सफाई करने के लिए किया जाता है कठोर सतह जैसे कि हमाने मान लीजिए मैदान होता है coconut brome मतलब नारियल ज़ाडू का इस्तमाल हम कठोर सतह पर साफ सफाई करने के लिए करते हैं याद में रखना इस ज़ाडू से related question आपको 101% आपसे ट्रे टेस्ट में पूछा जाएगा देखते हैं next tool next tool आएगा दोस्तों हमारा coconut bamboo brome मतलब कि नारियल बांश के लिए कौनसी bamboo broom sorry coconut bamboo broom जो यह नारियल बांश ज़ाडू होती है यह सबसे most important है इसके बारे में इसमें मैं आपको बता दू यह जो ज़ाडू है इससे ही आपको साफ सफाई करवा के देखा जाएगा इसको पकड़ने का तरीका आपका देखा जाएगा इसको यूज करने का तरीका आपके ट्रेटरेस्ट में देखा जाएगा किस पिरकार से इसको यूज करते हो किस पिरकार से आप पकड़ते हो किस पिरकार से इससे आप ज़ाडू लगाते हो साफ सफाई करते हो कौनसी जगा पर इसका इस्तमाल करते हो यह सभी ट्रेटरेस्ट में इसका इस्तमा किया जाएगा कौन सी नारियर बांश जाडू जो होती है इसका इस्तमाल कठोर जगह पर किया जाता है अब बात कर लेते हैं इसके पकड़ने के तरीके की तो देख सकते हो आप coconut bamboo broom पकड़ने का सही तरीका जो हमारी जाडू है इसको पकड़ने का सही तरीका क्या होगा तो कै लेफ्ट हेंड आपको जो हमारा लेफ्ट हेंड है उसको बीच में आपको पकड़ना है इस तरीके से जो आपको साफ साफ दिखाई दिया है इमेज में इस पिरकार से जहाडू को आपको पकड़ना है वहाँ पर जहाडू पकड़ने का भी तरीका आपसे देखा जाएगा वह आपसे बोलेंगे कि इस बास जाडू को उठाईए वो आपसे यह नहीं बोलेंगे कि इसका तरीका बताईए कैसे पकड़ना है सिर्फ वो आपसे बोलेंगे ट्री टेस्ट में बास जाडू को उठाईए और इसका उप्योग करके हमें दिखाईए तो आपको पकड़ने का सही वहाँ पर नहीं करना है वो आपको बोलेंगे जारू को इस्तमाल करके दिखाओ तो फर्स पर नहीं करना है आपको दूर जाना है मान लिए आपको फर्स पर खड़ा कर रखा है तो आपको फर्स से नीच उतर के कठोर सतह है कहां पर कठोर कठोर सतें पर इसका इस्तमाल करके दिखाना है तभी आपको ट्रेश टेस्ट में पास किया जाएगा यह आपके most important facts हैं जो आपकी ट्रेश टेस्ट में अधिकतर लोग यहां पर fail हो जाते हैं देखते हैं next tool next tool आता है दोस्तो हमारा soft flower bro मतलब full जाडू इस जाडू को मुलाइम जाडू या फिर full जाडू के नाम से जाना जाता है और full जाडू का इस्तमाल first album चिकनी सते को साफ करने के लिए किया जाता है आपको image में दिखाई दे रहा है यह कौन सी जाडू है इसे full जाडू के नाम से जाना जाता है और इसका इस्तमाल कहां किया जाता है इसका इस्तमाल most of first या फिर जितनी भी चिकनी सते हैं वहाँ पर इस जाडू का इस्तमाल किया जाएगा इसका इस्तमाल कठोर सते पर गलती से भी आप नहीं करना है वरना 3 टेस्ट में आपको fail कर दिया जाएगा याद रखना है फूल जाडू का इस्तमाल चिकनी सता या फिर फर्स पर इसका इस्तमाल करना होगा देखते हैं next tool next tool है दोस्तो हमारा soft plastic broom कौनसा soft plastic broom जो हमारी soft एक तो थी full जाडू full कौनसी full जाडू थी एक हो गई हमारी soft plastic broom दोनों जाडू में फर्क कुछ नहीं बच इतना है यह जो होती है यह plastic में available होती है बट soft यह भी होती है इसका भी इस्तमाल कहां पर किया जाएगा इसका भी इस्तमाल हम first और चिकनी सते पर ही करते हैं full जाडू का इस्तमाल और soft plastic जाडू का इस्तमाल जो हमारी soft plastic broom होती है इन दोनों का ही इस्तमाल फर्स और चिकनी सते पर किया जाता याद रखना है फूल जाडू का इस्तमाल और सौफ्ट प्लास्टिक ब्रूम इस्तमाल इसका इस्तमाल दोनों जाडू का इस्तमाल फर्स और चिकनी सते के लिए ही किया जाएगा ना कि इनका इस्तमल कठोर सत्य पर गलती से भी आपको नहीं करना है देखते ही next, next tool आ हो जाएगा दोस्तो हमारा कुन सा? housekeeping blue hand gloves, sorry इससे पहले आ जाएगा हमारा hard plastic broom hard plastic broom क्या दोस्तो? hard plastic broom के बारे में जान लेते हैं आपको फोटो में तो दिखाई दे रहा होगा hard plastic broom होता क्या है? देख सकते हो? तो दोस्तो जान लेते हैं इसके बारे में यह जाडू plastic से बनी एक कठोर plastic जाडू है और इसका इस्तमाल सभी bathroom, album, toilet, आधी के फर्स, आधी को साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है क्या दोस्तो यह जो जाडू है हमारी यह plastic से बनी हुई होती है बट यह hard plastic से बनी हुई होती है जो इसकी यह तीलिया है, यह थोड़ी hard होती है और इनका इस्तमाल जो किया जाता है बात्रूम और टॉयलेट को फर्स को साफ करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है याद रखना है हाड प्लास्टिक ब्रूम जो हमारी कठोर प्लास्टिक की जाडू होती है इसका इस्तमाल टोइलेट और बात्रूम के फर्स की साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तमाल हम करते हैं देखते हैं next tool next tool आता दोस्तो हमारा housekeeping blue hand gloves क्या blue hand gloves इसका इस्तमाल कहां किया जाएगा देख सकते हैं नीले दस्तमाल फर्स की सफाई के लिए किया जाता है याद रखना दोस्तो gloves भी most important है आपके tray test के लिए जो हमारे नीले कलर के दस्तमाल होते हैं blue hand gloves होते हैं इनका इस्तमाल कहां किया जाएगा तो इनका इस्तमाल जो हम फर्स की पोच्छा या साफ सफाई करेंगे तो उनका इस्तमाल हम blue hand gloves का इस्तमाल first की सफाई के लिए करते हैं देखते हैं next tool next tool आजाएगा दोस्तो हमारा red hand gloves कौन सा red hand gloves blue hand gloves का इस्तमाल तो आप फर्स की सफाई के लिए करते हैं अब देख लेते हैं red hand gloves लाल दस्ताने का इस्तमाल toilet seat याद रखना है most important है किसके लिए toilet seat की साफ सफाई करने के लिए हम लाल कलर के दस्ताने का इस्तमाल करते हैं red color के जो gloves होते हैं उनका इस्तमाल toilet seat को या फिर toilet की साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है याद में रखना है blue handclubs, floors cleaning, red handclubs, bathroom या फिर toilet या फिर toilet seat की cleaning के लिए इस्तमाल में लाए जाते हैं देखते हैं next tool next tool आता है दोस्तो हमारा scrubber hand scrubber यह है क्या चीज इसे चालनेते हैं इसका इस्तमाल फिलोर या दीवार की scrubbing मतलब कि गिसाई दाग धब्बों को फिलोर या दीवार से हटाने के लिए किया जाता है आप फोटो में देख सकते हो जब भी हमारे फर्स पर जैसे मालीजी या हमारा फर्स है इसमें कोई दाग धब्बा लग जाता है तब हम iscrubber इसको iscrubber बोल जाता है ये जो आपके सामने रखे हुएं ये iscrubber है hand iscrubber तब इन दाग धब्बों को छुड़ाने के लिए हम iscrubber का इस्तमाल करते हैं मालीजी है किसी टाइस पर दीवार पर दाग धब्बे लग जाते हैं तब हम hand scrubber का इस्तमाल दाग दब्बों को छड़ाने के लिए करते हैं देखते ही next tool, next tool आता दोस्तों हमारा washroom या फिर toilet cleaning scrubber याद रखना है washroom या toilet cleaning scrubber इसका इस्तमाल bathroom और toilet seat की दीवारों और toilet seat की scrubbing मतलब घिसाई या फिर दाग धब्बों को हटाने के लिए किया जाता है वैसे तो most of इसका इस्तमाल कहां किया जाएगा जो आपको दिखाई दे रहा है यह हमारे toilet cleaning scrubber है इसका इस्तमाल वैसे तो toilet seat को साफ करने के लिए किया जाता है बट साथ में हम इसका इस्तमाल bathroom और toilet की दीवारों पर जो दाग धब्बे लग जाते हैं उनको हटाने के लिए भी हम toilet washroom scrubber का इस्तमाल कर सकते हैं देख सकते हो आप hand scrubber का इस्तमाल आपको toilet में नहीं करना है toilet का जो scrubber होता है वो अलग होता है वो मैंने बता दिया यह इस्क्रबर होगा आपका toilet के लिए और जो इससे पहले जो बताया बैने यह इस्क्रबर जो यह फिलोरिया फिर दीवार के लिए इस्तमाल किया जाएगा और इसका इस्तमाल toilet और bathroom के लिए किया जाएगा याद में रखना है देखते हैं नेक्स टूल नेक्स टूल आता दोस्तो हमारा गिलास इस्क्रेपर इस्क्रेपर का इस्तमाल सीसा और कांच से बनी सभी वस्तूओं को साफ करने के लिए किया जाता है आप फोटो में देख सकते हो जब भी हमें मिरर, कांच, खिड़की सीसे से बनी जो भी वस्तूओं होती है अगर उनको गंदे हो जाते हैं तो उनको साफ करने के लिए सबसे पहले इस्प्रे बोतल में कॉल इन बगेरा केमिकल लिया जाता है उनको उसको इस्प्रे किया जाता है इस्प्रे करने के बाद में उसके बाद में क्या किया जाएगा गिलास इस्क्रैपर यह इस्क्रैपर है आपके सामने क्या यह जो दिया गया यह इस्क्रैपर है उसके बाद में उस कैमिकल को इस्क्रैपर से साफ किया जाता जिससे की गिलास या काँच पर जो भी वस्तू है उन पर लगे दाग दब्बे हटाए जा सकें देखते हैं next tool next tool है दोस्तो हमारा cleaning duster इसे duster भी बोल सकते हैं cleaning duster को अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है जैसे की dust remover feather duster microfiber static duster multi color feather duster etc मतलब कि जो हमारा ये image में दिया हुआ है duster इसको कई नामों से जाना जाता है कौन-कौन से या तो इसे cleaning duster बोल सकते हो इसे dust remover भी बोल सकते हो इसे feather duster के नाम से भी पोकारा जा सकता है या फिर इसे micro fiber static duster या फिर इसे multi color feather duster के नाम से भी इसे बोल पोकार सकते हैं मतलब कि जान सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं इसके के बारे में cleaning duster मतलब कि जो भी कुछ भी बोल लीजिए फैदर रस्टर या डस्ट रिमूवर cleaning रस्टर का इस्तमाल धूल और मिट्टी के कड़ों को साफ करने के लिए किया जाता है किसका यह हमारा सामने दिया गया है cleaning duster या फिर डस्ट रिमूवर इसका इस्तमाल धूल और मिट्टी के कड़ों को साफ करने के लिए किया जाता है देखते हैं नेक्स टूल नेक्स टूल आता दोस्तों हमारा कॉव वेव क्लीनिंग ब्रूम क्या होता है जान लेते हैं इसे मकडी का जाला सफाई कर को हटाने के लिए किया जाता है दोस्तों आपके सामने दो इमेज दिखाई दे रही है बट दोनों का मतलब क्या है दोनों इमेज का मतलब एक ही है यह जो है क्या है यह को वेब रिमूवर होती है मतलब की मकडी का जाला हटाने वाली जाड़ू होती है यह दो सिप में आती की भी अगर कॉफ वेब रिमूबर रखी जाती है कन्फ्यूज नहीं होना देख सकते हो दोनों को इन में यही डिफ्रेंस है बस इनकी बनावट में डिफ्रेंस है बट काम एक है मकडी के जाले को हटाने के लिए इनका इस्तमाल किया जाता है देखते हैं नेक्स टूल नेक्स का सौफ्ट हातों से इस्तमाल करें तो इससे आपका कारपेट आसानी से साफ हो सकता है कड़े हातों से ब्रस चलाने से कारपेट के धागे तूट कर खराब हो सकते हैं अब बात करते हैं ठंडे पानी का इस्तमाल करें जब भी आप कारपेट की साफ सपाई करोगे तो उसमे क्या करना है थंडे पानी का इस्तमाल आपको करना है कार्पेट को साफ करने में हमेशा थंडे पानी का इस्तमाल करें इससे कार्पेट को किसी पिरकार का नुकसान नहीं होता है यह आपका क्या है यह आपका कार्पेट हो गया यह हो गया कार्पेट ब्रस Carpet brush से इसकी सफाई हम करते हैं कैसे हलके हातों से मतलब की साफ साफ इसमें दिया गया है देख सकते हो आप soft हातों से इस brush का इस्तमाल Carpet को साफ करने के लिए किया जाएगा अगर हम कड़े हातों से इसको साफ करेंगे तो इसके दागे तूट जाते हो और ये carpet खराब हो जाता है तो ये carpet brush का इस्तमाल कहां किया जाएगा Carpet brush का इस्तमाल Carpet को साफ करने के लिए किया जाता है देखते हैं next next tool आता है दोस्तो हमारा dust pen brush क्या है dust pen brush dust pen तो ये हो गया और dust pen का brush हो गया दोस्तो ये मैंने आपको dust pen के बारे में पहले भी बता दिया है बट मैं इसमें brush के बारे में बताऊंगा तो आप जान लेते हैं dust pen और brush का संयोजन अधिकांस पेसेवरों के लिए एक प्रमुक सफाई उपकरण है और इसका उपयोग विभिन पिरकार के उद्योगों के साथ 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 घरों में भी किया जा सकता है एक dust pen में छोटे या लंबे handle के साथ एक flat scoop होता है जिसे आप first से धूल और गंदगी साप करते समय आम तोर पर एक set के रूप में ब्रस या जालू के साथ ले सकते हैं यह जो हमारे dust pen है इसका इस्तमाल आपको अच्छे तरीके से समझा दिया गया है जो हमारा dust pen होता है इसका इस्तमाल मैंने पहले भी बताया है गंदगी या फिर धूल मिट्टी जो भी होती है फर्स पर उसकी साफ सपाई को हम करते हैं तो उसकी गंदगी और धूल मिट्टी को लेने के लिए dust pen का इस्तमाल किया जाता है देखते हैं next tool, next tool आता है दोस्तों हमारा कौनसा? grout, grout brush, यह grout brush क्या होता है? तो जान लेते हैं grout brush 3-in-1 brush होता है आपके सामने दिख रहा है 1, 2, 3 यह 3-in-1 brush होते हैं तो जान लेते हैं grout brush 3-in-1, grout cleaning brush या फिर toilet, joint tub, floor cleaning या फिर utility room के लिए big scrubber या फिर lung brush, diva, tiles, rail, खिड़की के frame के लिए लिए यह विसेशग्या है इस scrub brush handle के साथ सबी घरेलू जैसे sour, bathroom, kitchen, seam, floor, line के लिए कठोर सफाई brush है मतलब इसका जो इस्तमाल किया जाता है कहां पर किया जाएगा? किसका? grout brush का इस्तमाल हम कहां कहां पर कर सकते हैं? इसका इस्तमाल हम grout cleaning brush का इस्तमाल, tile, joint, tub, floor cleaning, utility room, big scrubber, lung brush, diva, tiles, rail, खिड़की और sour, bathroom, kitchen, seam, floor इन सभी पर इसका इस्तमाल हम कर सकते हैं इसलिए इसे 3-in-1 grout brush बोला जाता है कैई जगाओं पर इसका इस्तमाल हम कर सकते हैं देखते हैं, next tool next tool आता दोस्तो हमारा kitchen corner brush kitchen corner brush क्या है? तो जान लेते हैं kitchen corner brush का इस्तमाल kitchen के सभी corner मतलब कि सभी परकार के दीवार या अन्य कोने जो दीवार होती है हमारी इसमें कोई भी गंदगी जैसे हैं हो गई यह होते हैं corner इसको corner बोला जाता है तो इसलिए सभी परकार के दीवार या अन्य कोने को अच्छी तरह से साप सफाई करने के लिए उपयोग में लाया जायता है किसका kitchen corner brush का इस्तमाल kitchen में kitchen के corner को अच्छे तरीके से साफ सपाई करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है देखते हैं next tool next tool आता दोस्तों हमारा hockey toilet brush hockey toilet brush का इस्तमाल toilet sheet और toilet bowl जो हमारा toilet का कटो रहा होता है जिसे हम toilet bowl बोलते हैं उसको साफ करने के लिए किया जाता है कौन से hockey toilet brush इसे hockey toilet brush क्यों बोला जाता है क्योंकि ये hockey की shape में brush होता है ये brush जो होता है हमारा इस shape में होता है इस type से इस type से यहाँ पर इसमें काटे लगे होते हैं wire लगे होते हैं साफ सपाई के लिए तो इसे ही लिए इसे hawky shape brush बोला जाता है आप देख सकते हो यहाँ पर यह एस टाइब से है इसलिए hawky shape brush इसे बोला जाता है और इसका इस्तमाल toilet seat के बाउल या फिर toilet seat की साफ़ सपाई करने के लिए किया जाता है देखते हैं next tool, next tool आता है दोस्तो हमारा dual side toilet brush अब ये dual side toilet brush क्या है जान लेते हैं दोनों तरफ toilet brush का इस्तमाल toilet seat और bowl toilet कटोरे को साफ करने के लिए किया जाता है hockey toilet brush की अपेच्छा इस brush में दोनों तरफ wire मतलब की तार लगे होते हैं लेकिन दोनों brush का कार्या एक ही है आप साब साब देख सकते हो जो हमारा hockey toilet brush है दोस्तो इसमें सिर्फ क्या है एक side में ही जो brush के wire है वो लगे हुए है और आप जो हमारा dual side वाला toilet brush है इसमें दोनों तरफ wire लगे हुए हैं बट क्या है दोनों का काम एक ही होता है क्या toilet seat को या फिर toilet को साफ करने के लिए इनका इस्तमाल किया जाता है देखते हैं next tool next tool आता है दोस्तो हमारा floor and wall brush क्या है ये floor and wall brush floor और दीवार का brush इनके अलग-अलग इस्तमाल हैं देखते हैं floor brush का इस्तमाल floor की साफ सफाई करने के लिए किया जाता है next है हमारा wall brush मतलब की दीवार brush दीवार का जो brush होता है दीवार brush का इस्तमाल दीवार की साफ सफाई करने के लिए किया जाता है आप साफ साफ देख सकते हो यह brush है हमारे यह क्या है यह हमारे floor brush और wall brush है इनका इस्तमाल floor को साफ करने के लिए और wall मतलब कि दीवार को साफ साफाई करने के लिए इनका इस्तमाल किया जाता है यहाँ पर इनमें एक stick लगा दी जाती है तब इनका इस्तमाल दीवार को उचाई तक साफ करने के लिए कर सकते हैं और फिलोर की भी साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तमाल हम कर सकते हैं देखते हैं नेक्स टूल आता है दोस्तो हमारा हाड फिलोर ब्रस हाड फिलोर ब्रस क्या होता है इस ब्रस का इस्तमाल बड़े बड़े फिलोर फर्स आदी की सफाई करने के लिए किया जाता है अगर हम किसी छोटे फर्स या रूम की सफाई करते हैं तो वहाँ पर हम फूल जाडू का उपयोग कर सकते हैं लेकिन जब बात बड़े फिलोर या फर्स को साफ करने की आती है तब फिलोर ब्रस का ही इस्तमाल सबसे उपयोग माना जाता है सही बात है दोस्तों आप समझ सकते हो अगर हम किसी रूम की सफाई करते हैं यह मैंना आपको पहले भी बताया था भी पहले तो हम किसका फूल जाडू का इस्तमाल कर सकते हैं अगर बात आ जाए किसी फिलोर को साफ करने की फिलोर तो बड़े होते हैं तब उस टाइम पर सफाई के लिए क्या होता है जो हमारे फिलोर ब्रस होते हैं उनका इस्तमाल किया जाता है या तो ड्राइडस्ट फिलोर ब्रस होते हैं इनका इस्तमाल हम फिलोर के लिए करते हैं अगर छोटा रूम है छोटे रूम में हम सिर्फ फूल याड़ू का इस्तम कर सकते हैं और फिलोर के लिए फिलोर का ही इस्तेमाल करते हैं जिसे की काम जल्दी से खतम हो सके हो समय के भी बचा तिस से हो जाती ही है देखते हैं नेक्सट नेक्स्ट टूल है दोस्तो हमारा मेंटल worst क को इस्क्रबंग किया जाता है कोई वी फरस है अगर हमें उसको को किया गिसाई करनी है तब उस समय मशीन में इसका इस्त्माल किया जाता है देखें next tool next tool आता दोस्तों हमारा Indian toilet seat Indian toilet seat के बारे में तो सभी students को पता होगा तो दोस्तों जान लेते हैं Indian toilet seat के बारे में तो इसके बारे में क्या है पूरी information दी हुई है जो भी जिसके important fact है भारत में सबसे ज्यादा Indian toilet seat का उपयोग किया जाता है इसका उपयोग करते समय व्यक्ति अपने पैरों के साहरे बैठकर त्याग मलत्याग करता है मलत्याग मतलब की lettering या फिर potty बोल सकते हो करता है इस पिरकार की व्यवस्ता को squatting position कहते हैं ऐसा माना जाता है कि जिस तरह से हम Indian toilet seat में बैठते हैं इस स्थिती में रक्त परिसंचरन अच्छी तरह से होता है और आपके हातों और पैरों को व्यायाम करने में भी आपको मदद मिलती है तो साब साब बताए गया है toilet seat के बारे में आपको जो भी most important इसके effect थे वो हमने आपको इसमें बताए है इसका इस्तमाल किसके लिए किया जाता है वो तो आपको सभी को पता ही है और सबसे best toilet seat कौन सी है Indian toilet seat या फिर western toilet seat या आप मुझे comment में जल्दी बताओ देखते है next tool next tool आता है दोस्तो man's urinal pot या फिर man's urinal toilet seat man's urinal pot या फिर man's urinal toilet seat का इस्तमाल urinal मतलब कि मूत्राले का मूत्राले का उपयोग पुरुस मूत्र मिसर्जन के लिए करता है इसका इस्तमाल किसके लिए क्या गाता है इसका इस्तमाल पुरुस मूत्र विसर्जन के लिए करते हैं देखते हैं next tool है दोस्तो हमारा western या फिर English toilet seat ये वैसे तो इसे western sally के अंतरगत आती है ये toilet seat जो है western sally के अंतरगत आती है बट कुछ लोगी से English toilet seat भी बोल देते हैं तो जान लेते हैं पश्चमी सब्यता पश्चमी सब्यता देख लो मैंने बताया था western sally आपको साब साब दे दिया गया है पश्चमी सब्यता के toilet seat सौच किरिया करने का ऐसा इस्तान है जहां पर आप आसानी के साथ अपने कूलों की साहता से बैठकर मलत्याग कर सकते हैं western toilet आजकर बहुत ही प्रचलित हो रहा है इसे मुख्य रूप से ब्रेटैन में प्रारम किया गया था जो पश्चमी देश से होते हुए बहारत जैसे अन्य देशों में भी इसका उप्योग किया जाने लगा है मलत्याग करने की इस व्यवस्था को sit down position कहा जाता है western toilet विशेश रूप से विरद्धावस्था वाले व्यक्तियों के लिए सुविधा जनक होती है जो इसका इस्तमाल होता है दोस्तो जो हमारे व्यद्ध बूढ़े व्यक्ति हैं या फिर विकलांग व्यक्ति हैं उनके लिए इसका इस्तमाल सबसे अच्छा माना गया है जो इंडियन विसली है उसके इसाब से इस toilet sheet को ज्यादा मानेता नहीं दी गई है सबसे ज्यादा ज देखतें नेक्स तूल नेक्स टूल है दोस्तो हमारा टor Laid flush tank क्या टor Laid flush tank होता क्या है टोईलेट फ्लस्ट टेंक का इस्तमाल टोईलेट में मलत्याग करने के बाद किया जाता है टोईलेट फ्लस्ट टेंक में पानी भरा होता है और इसका उपयोग मलत्याग को बहाने या फिर टोईलेट सीट को साफ करने के लिए किया जाता है आप साब साब देख सकते हो और इसका इस्तमाल भी आपको आता होगा इसका इस्तमाल किसलिए किया जाता वो सभी को पता होए देखते हैं next next आता दोस्तो हमारा glass cleaner telescope stick यह है क्या चीज़ glass cleaner telescope stick का इस्तमाल उचाई पर लगे glass खिड़की आदी को साफ करने के लिए किया जाता है जो अभी दोस्तो बड़ी बड़ी buildings होती है उनमें जो कांच खिड़की लगे होते हैं इनकी साफ सपाई करने के लिए किसका इस्तमाल किया जाता है tally scope stick का इस्तमाल इनकी साफ सपाई के जो कांच होते हैं सापसपाई के लिए टेली इसकोप इस्टिक का हुषत्वार किया जाता है देखते हैं नेक्स्ट टूल है दोस्ता हमारा वासीपिंग लίदर मतलब कि सीड़ी सीड़ी का उपयोग उचाई वाली जगह पर लगी लगी हुई गंदगी आदी को साफ करने के लिए किया जाता है सफाई के अलाबा अन्य कामों में भी इसका इस्तमाल किया जाता है हाउस कीपिंग जो सफाई करमचारी होते हैं अगर किसी उचाई की सफाई करना चाते हैं तब वो लैदर मतलब सीड़ी का उपयोग कर सकते हैं अन्य ता इसका उपयोग अन्य कामों भी अन्य कामों के लिए भी किया जा सकता है देखते हैं नेक्स टूल नेक्स टूल है दोस् tool basket most important है दोफ्तों यह आफ के लिए किसके जो भी सफाई करमचारी वाल student है इसके बारे में उसको जानना सफाई करमचारी वालो student को जानना बहुत जरूरी है यह most important tool है candy basket या tool उपकरन basket इसे cleaner box भी कह जाता है मतलब कि candy basket जो है जिसे हम tools बोल सकते हैं उपकरन हिंदी में बोला जाता है इसे cleaner box के नाम से भी जाना जाता है इसका उपयोग सफाई करमचारी कमरे की सफाई के लिए एक कमरे से दूसरे कमरे तक की अपूरती के लिए किया जाता है बतलब कि अपने सभी उपकरन और रसाइन केमिकल्स को रखने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है साब साब भासामा में यही बोलना चाहता हूँ जो सफाई करमचारी होता है इस tool का इस्तमाल अपने सभी ओजारों मतलब tools को और housekeeping के केमिकल्स होते हैं उनको रखने के लिए candy basket या फिर tool basket का इस्तमाल करता है देखते हैं next tool next tool आता दोस्तों हमारा janitor card trolley या फिर filloid trolley यह क्या है इसका इस्तमाल कहां किया जाता है देख लेते हैं जब बड़ी मात्रा में अपूर्ती और वस्तू को धोना या बदलना हो तो यह hand candy की तुनला में अधिक उपयोगी होते हैं मैंने अभी बताया था यह क्या है यह हमारा tools रखने के लिए क्या है basket है इसकी ही अपेक्षा में यह मैंने आपको बताया है next tool यह janitor card trolley या फिर filloid trolley उसी के उपयोग में लाया जाता है मतलब उसी तरीके से इसके इस्तमाल भी किया जाता है साब साब बोला गया है जब बड़ी मात्रा में अपूर्ती और वस्तूओं को धोना या बदलना हो तो यह hand candy की तुनला में अधिक उपयोगी होते हैं वे सफाई उपकरण सफाई एजेंटों लीनन छोटे टुकड़ों को कुसल हटाने और ठुलाई करने के लिए आदर्स है ऐसी गाड़ियां और ट्रॉलियां कारिय इस्थल पर उपकरणों को छोड़ने जाने उपकरणों को जोड़ने या उन्हें एक इस्थान से दूसरे इस्थान ले जाने में बरवाद होने वाले समय को समाप्त कर देते हैं साब साब बोला गया है जै मैंने अभी आपको बताई थी जो हमारी सफाई करमचारी की candy basket थी उसको किसके लिए क्या जाएगा janitor card trolley या फिर flow trolley का ही इस्तेमाल हमको करना चाहिए उस समय हमें candy trolley या फिर tools के tools उपकरण का इसका इस्तेमाल नहीं करना है देखते हैं next tool है दोस्तो हमारा मौफ रिंगल ट्रॉली मौफ रिंगल ट्रॉली क्या है तीन बकेट मौफ रिंगल ट्रॉली गीले पूचे को हाथ से अधिक परियास किये बिना निचोडे में मदद करती है पहली बाल्टी मतलब जो पहली बाल्टी इसमें तीन बाल्टी हैं वन टू थ्री देख सकते हो आप तीन बाल्टीया है पहली दूसरी और तीसरी पहली बाल्टी में डिटर्जेंट के साथ पानी होता है जिसमें पोच्छा डूबोया जाता है फिर पोच्छे को दूसरी बाल्टी में खंगाला जाता है और फर्स पर पोच्छा लगाने से पहले तीसरी बाल्टी में डूबोया जाता है जिसमें कीटाडू ना सक भी हो सकता है मतलग इसमें साप साप बोला गया है पहली बाल्टी में क्या होता है पोच्छा लगाने के लिए पानी भरा होता है उसके बाद में इसमें पोच्छा डुबाया जाता है पोछा डुबाने के बाद दूसरी बाल्टी में इसमें को डुबाया जाएगा ड्रेंड किया जाएगा और तीसरी बाल्टी में केमिकल्स होते हैं जो हमारे पोछा लगाने के लिए यूज किया जाते हैं उसके बाद तीसरे बार में इसमें पोचे को डुबाया जाता है फिर उसके बाद फर्स पर पोचा लगाने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है तो आप समझ गए होंगो मौपरंगल ट्रोली का इस्तमाल कहां किया जाएगा देखते हैं नेक्स टूल नेक्स्ट टूल है दोस्तो हाउस्कीपिंग रूम अटेंडेंट का ट्रोली ये है क्या चीज जान लेते हैं हाउस्कीपिंग रूम अटेंडेंट द्वारा उनकी दैनिक सफाइस गतिविदियों के लिए उप्योग किये जाने वाले सबसे महतपूर्ण उपकरणों में से एक है इसे रूम अटेंडेंट की ट्रोली नोकरी की गाड़ी या फिर चेंबर मैड की ट्रोली भी कहा जाता है यह सायद ग्रह विवस्ता विबाग में उपकरण का सबसे महतपूर्ण तुकड़ा है यह एक विशाल टूल बॉक्स की तरह है एक अतितिक अक्ष की प्रभावी ढंग से सेवा करने के लिए आवस्तक सभी चीजों का स्टॉक मतलब कि यह जो आपको दिया गया है इसको एक बाद ध्यान से पढ़ें और समझें जो आपकी हाउस्कीपिंग रूम अटेंडेंट कार्ट ट्रॉली है उसका उप्योग कैसे किया जाता है और किसलिए इसका इसका इस्तमाल किया जाता है यह most important है दोस्तो इसको एक बार वीडियो को पॉस्ट करके आसानी से इसको पढ़ें और तब समझें अब मैं समझाने के लिए इसको आपको आगे दिखाता हूँ समझाने के लिए मैंने आपको इसमें दिखा दिया है मैंने आपको इसके बारें पूरी डिटेल तो दे ही दी है बट इसको बता दूँ यह क्या है यह है आपकी रूम अटेंडेंट कार्ट ट्रोली इसमें क्या क्या होता है जब भी हम किसी भी रूम में जाते हैं मान लीजिए आपने paramedical staff का सफाई करमचारी का trade में फॉर्म अपलाई किया होने है उसमें आपको यह ट्रोली का इस्तमाल करना है ना चाहिए तो कैसे करना है तो इसमें क्या-क्या चीज़ें रखी जाते हैं इसमें साफ साब दिया रहा है जैसे cleaning supplies यहां पर रखे हुए हैं उपर रख सकते हो, बात प्रोडक्ट यहां रख सकते हो, कॉफी एंड हॉट कप्स उपर रख सकते हो, इसी पिरकार से जो इस ट्रॉली में रखा जाएगा समान वो आपको इसमें बताया गया है और वो ही तरीका इसमें आपको यहां पर भी बताया है क्या क्या समान इसमें ले जाया जा सकता और कैसे सेवा किसी मनुष्य की की जा सकती है तो यही इसमें बताया गया room attendant cartera leg most important है इसको एक बाँ जरूर पड़ ले हैं देखते हैं next, next आता दोस्तो हमारा vacuum cleaner machine vacuum cleaner machine जिसे केवल vacuum या हूवर के रूप में भी जाना जाता है एक ऐसा उपकरण है जो फर्ष अशबाब परदे और अन्यसतों की गंदगी को हटाने के लिए सक्सन का कारण बनता है यह आमतोर पर विद्धुत चालित होता है दोस्तों जो हमारी यह वेक्यूम क्लीनर मसीन होती है इसका इस्तमाल किसके लि हो गया परदे हो गया सोफा कुर्सी मेज इत्यादी इन सभी से धूल मिट्टी को हटाने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है और यह एक विद्धुत चालित मसीन होती है मतलब कि इसको बिजली से चलाया जाता है देखते हैं नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट है मैनुल का इस्तमाल पार्किंग छेत्र की डश्ट धूल मिट्टी आदी को साफ करने के लिए किया जाता है याद रखना है क्या जो हमारा मैनुल स्वीपर है आपको इमेज में दिख रहा है मैनुल स्वीपर इसका इस्तमाल जो हमारा पार्किंग एरिया होता है उसकी डश्ट धू पूल मिट्टी आदी को साफ करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है देखते नेक्स टूल नेक्स टूल आ जागा दोस्तों हमारा सिंगल डिस्क फिलोर इसक्रबर या फिर पॉलिश मसीन इस मसीन का इस्तमाल फिलोर की स्क्रबिंग और फिलोर की पॉलिश करने के लिए कि आगाता है image में आप देख सकते हो और इसे पड़े भी सकते हो image इसलिए दिया गया जिससे कि आप machine की पहचान कर सकें जब आपका tray test होगा हो सकता है आपके सामने machine रिक दी जाए और आपसे पूचा जाए कि ये कौन सी machine है इसलिए नाम के साथ साथ उसका image और उसका कारिया भी हमने आपको दिया है देखते है next tool next tool है दोस्तो हमारा floor grinder and polish machine क्या floor grinder और polish machine floor grinder और polish machine का उपयोग उत्पाद को प्रभावी रूप से धूल के किनारे को polish और फर्ज की गिसाई के लिए उपयोग में इसे लाया जाता है देख सकते हो floor grinder और polish machine कैसी होती है और इसका उपयोग किस लिए किया जाता है यह मैंने आपको बता दिया है देखते है next tool, next tool आता है दोस्तो हमारा next tool है floor auto scrubber machine floor auto scrubber machine का उपयोग floor की scrubbing मतलब गिसाई करने के लिए किया जाता है मतलब कि एक प्रकार से आप मान सकते हो पत्थर कहीं भी कहीं खराब हो जाता है तब उस समय इसकी गिसाई करके इसे चिकना करने के लिए इस machine का इस्तमाल हम कर सकते हैं का फिलोर ओटो स्क्रबर मसीन का इस्तमाल फर्स की गिसाई करने के लिए या फिर स्क्रबिंग करने के लिए किया जाता है देखते हैं नेक्स टूल नेक्स टूल आता है दोस्तों हमारा वालक बिहाइंड दी Scrubber Machine मतलब की Walk Behind Scrubber Machine का उपयोग First की Scrubbing करने के लिए किया जाता है और ये Machine Battery से चलती है याद रखना है दोस्तो Most Important है अब फुटो देख सकते हो जो हमारी ये Machine होती है इसका जो है मतलब की ये जो Machine होती है इसका इस्तमाल क्या है इसका इस्तमाल फिलोर की Scrubbing के लिए किया जाता है और सबसे Important बात ये है ये जो Machine होती है ये Battery से चलती है देखते हैं Next Tool Next Tool है दोस्तो हमारा Ride On Machine Ride On Machine का उपयोग First की Scrubbing करने के लिए किया जाता है देख सकते हो Machine भी देख सकते हो काफी सारी Machine है जिनका उपयोग First की Scrubbing, Polish और घिसाई करने के लिए किया जाता है कुछ Machine है मैं आपको इसमें Cover करा रहा हूँ क्या पता कौन सी Machine आपके सामने ट्रे टेस्ट में आपसे पूछ ली जाए तो देखते हैं Next Tool Next Tool आएका दोस्तो हमारा Ride On Floor Shweeper Machine मतलब की Ride On Floor Shweeper Machine का उपयोग First की दूल मिट्टी को साफ करने के लिए किया जाता है और ये Machine बैटरी से चलती है ध्यान में रखना है Ride On Floor Shweeper Machine जो होती है दोस्तो इसका इस्तमाल किसके लिए किया जाता है Machine होती है ये Machine बैटरी से चलती है आप इसमें ये Brush देख सकते हो ये धूल मिट्टी को साफ करते हैं और इसी में अंदर Stock ये होती रहती है इसका बाद में बाहर ले जाकर के फैंक दिया जाता है प्याद रखना है Ride On Floor Shweeper Machine इसका नाम है देखते हैं next tool अब next tool आ जाता है दोस्तो कुछ signboard जो हमारे सफाई करमचारी होते हैं वो कुछ signboard का भी इस्तमाल करते हैं तो हम signboard के बारे में भी कुछ जानकारी ले लेते हैं तो सबसे पहला signboard है Cleaning in Progress इस signboard का इस्तमाल कब किया जाता है तो आप साब साब देख सकते हो सफाई करते वक्त इस signboard का इस्तमाल करते हैं किया जाता है मतलब की cleaning in progress अगर ये signboard आपको कहीं पर लगा मिलता है तो वहां से आगे आप नहीं जाईए इसका मतलब है कि अभी सफाई चल रही है वहां पर सफाई का कारे अभी चल रहा है देखते हैं next signboard next आएगा हमारा wet floor signboard wet floor signboard का इस्तमाल कहां किया जाएगा इस signboard का इस्तमाल पोचा लगते वक्त first गीला है मतलब इसका मतलब है अभी first गीला है इसका मतलब है अभी first गीला है अभी पोच्छा लगाया है उस समय इस signboard का इस्तमाल किया जाता है मतलब कि wet floor साबधान फर्स गीला है आगे ना जाए अभी फर्स गीला है इसलिए इस signboard का इस्तमाल किया जाता है देखते हैं next tool next tool आता है rest room closed rest room closed का है इस signboard का इस्तमाल जब विश्राम कक्ष मतलब की जो rest room होता है की साफ सफ़ाई होती है तब इसका इस्तमाल मतलब की तब साइन बोड को लगाया जाता है अब देख सकते हो rest room closed for cleaning ये आपको दिखाई दे रहा होगा signboard पर rest room closed for cleaning मतलब की विश्राम कक्ष सफ़ाई के लिए से हटा दिया जाता है देखते हैं Next Next टूल है दोस्तों हमारा work in progress इस signboard का इस्तर्बर जब कहीं पर कार्य या फिर काम चल रहा हो तब लगाया जाता है कोशन देख सकते हो वरक in progress मतलब की साब दान रही है कार्य अभी प्रगति पर है इसका मतलब होता है work in progress कार्य प्रगति पर है देखते हैं नेक्स टूल नेक्स टूल है दोस्तों हमारा no entry signboard इसका इस्तमाल कब किया जाएगा no entry signboard का इस्तमाल मतलब की अंदर आना मना है के लिए लगाया जाता है मान लीजिए कोई doctors है कोई office है कोई भी other office बगेर कश्वी है उसके बाहर अगर no entry signboard लगाया जाता है तो आप मान लीजिए के अभी अंदर जाने के लिए वो मना कर रहे हैं अंदर या तो कुछ emergency है या फिर कुछ कारे वो कर रहे हैं इसलिए no entry का signboard लगा हुआ है इसका मतलब होता है अंदर जाना अंदर आना मना है देखते हैं अगला तो दोस्तो आज की इस वीडियो में जितने भी सफाई करमचारी से related जितने भी most important tools थे उन सबी tools के बारे में हमने आपको इस वीडियो में अच्छे तरीके से समझाया अच्छे तरीके से बताया अगर अब भी आपके mind में इसके अलाबा कोई भी किसी भी tools को ले करके question बन रहा है या फिर doubt है तो वो हमसे आप हमें comment में share करें या फिर हमारे telegram join करके आप हमें वहाँ पर अपनी problem share कर सकते हैं फुल help आपकी की जाएगी जो भी student सफाई करमचारी से related हैं वो सभी student इस वीडियो को एक बार जरूर देखिए मैं आप मैं guarantee लेता हूँ trade test आपका बिल्कुल clear होगा बिल्कुल भी fail आपका trade test नहीं होने वाला है इस वीडियो को last तक आपको एक बार जरूर देख लेना है जो भी student अभी हमारे channel पर नए आए हैं वो सभी student इस channel को subscribe करके bell icon को जरूर दबा लें तो दोस्तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलेंगे जल्दी ही next वीडियो में